फ्रेंस इस वीडियो में हम लोग दुनिया के सबसे बड़ी सर्च एंजिन कमपणी गूगल को पर पिछले मुगरबर को अमेरिका में यूजर्स के गोपोनेता रिलोटेट एक मामला दायर किया जिसमें गोगल से 5 बिलियान डलर का हरजाना भी मना गया उसी case के बारे में details में जाने के है कि गोगल के पर ये मामला कि इस ने और किस गारण दायर किया साथ ही गोगल के तरप से इसका क्या प्रतिक था उसी के बारे में details में जाने तो वीडियो को बिनसखीट किय March तक ज़रूर दिखेगा तो चलिएए शरू करते प्रेंस Google का यूज है हम में से सभी लोग करते क्योंकि दुनिया का सबसे बार सब्सक्राइब जो है वो Google है आप अगर इंटरनेट पे कोई भी चीज सर्च करते हो तो Google के बीना एक पकर नामूंकिन सा लगता है आज के डेट में हमारे बारे में हम से जादा Google जांता है और Google के बीना इंटरनेट का यूज करना एक पकर नामूंकिन सा भी लगता है ऐसे में Google के उपर अरुप लगना कई न कई एक चिंता के विशाई जरूर है तो चलि जानते हैं पूरा मामला क्या था प्राइबेट मोड में यूजर की निगराली करना गोगेल के लिए मेंगा सबित हुआ है अमेरिका में सर्च इंजिन कामपानिंग गोगेल के उपर इसी के चलते मामला करता है मामला में दावा के आगा है गोगेल जो है अवेद रूप से users की गोपनेट रेको पर हमला करता है भले कोई private mode में browsing क्यों ना करता हो यानि जैसे कि आप जानते होंगे Chrome वजर में आपको incognito mode मुझे जाता है यानि आप incognito mode यानि private mode का use करके भी अगर कोई चीज़ सर्च करते है या कोई वेपेस के जाते है तो उसका सारे record जो है गोगेल के पस फिर भी चला ही जाता है और इसी के जबते गोगेल और उसकी parent company alphabet से 5 billion dollar का हरजना की माम की गई है या मामला पिछले मंगल बार को लाग फाम बोईस सिलर क्लक्षनर ने अमेरिका का California में सेंट जोज के संगियो आदरात ने इस मामले को द्रायर किया है सिकायद में कहा गिया गोगेल computer या phone के साथ लगभग हर अमेरिकी से उसका गुप्त डेटा संग्रियों में संग्रियों में नहीं रह सकता फाइलिंग में कहा गिया अब हर जगर लोग इसके लिए चींतित हो रहा है कि उनके बैक्तिकात संचार को प्रजूप्ती कमपानी दारा हसिल करने के लिए सोसित किया जा रहा है आपको पता होगा गुगल प्रोम में इनकोगनीटो मोड यूजर को ब्राउजर या अपने डिवाइस में अपने गोतिवर्दी को सेब किये बिना इंटरनेट पे कोई भी चीज सार्च करने का बिकल्ब देता है लेकिन सायद आप ये ने जानतोंगे कि आगर आप इनकोगनीटो मोड को भी ओन करके कोई भी चीज सार्च करते हैं तो गोगल के पास इसको ट्रेक करने के लिए इसका बिकल्ब उपलाव थे अनलेट इस टूल के जरिए गोगल इसको ट्रेक कर सकता है तो चले जानते हैं इस मामले के उपता में गोगल के तरफ से क्या जवाब मिला गोगल के तरफ से गोगल का प्रोड़क्ता जोस कस्टनेडर इस दावे को सकती से खंड़न करते हुए कहां जैसे कि हम पर्स्ट रूप से बताते हैं कि हर भार जब आप एक नया इनकोग्निटो टैप को खोलते हैं तो वेबसाइट आपकी ब्रावजिन गोतिविदी के बारे में जानकरी हसिल कर सकता है सर्च इंजिन कंपनी का कहना है कि सर्च हिस्टरी कलेक्शन प्रावजिट मोंड में भी साइट के मालेक को उनके कॉंटेंट पोड़क्त और मार्केटिंग के प्रोदर्शन को बैतार करने में मदद करता है यानि आप इनकोग्नितो मोंड पर भी अगर कोई बीचीज सर्च करते यानि कोई वेबसाइट पर विजिट करते तो उस वेबसाइट का जो मालिक है उसके पास आपका सर्च इस्टरी जवाद चला जाता है यानि सीधा काँ जो कुछ भी करो गोगल जो है आपको ट्रैक कर सकता है तो यह था पूरे मामली के जांके रही कि किसने मामला लायर किया क्यों किया सारे डीटेल्स तो आज के वीडियो में इतना ही उम्मीद करों को वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें प्रेंड क को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लेज सब्सक्राइब जो रूब कर लिए तो मिनते अगले वीडियो बें तब तक के लिए बाई बाई